तो हाय दोस्तों welcome back to our YouTube channel. दोस्तों bajaj auto buyback में जो भी इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, यानी कि जिन इन्वेस्टर्स ने bajaj auto के शेयर्स को खरीद लिया है, वो यहाँ पर buyback के लिए कब तक बेच सकते हैं, क्या प्रोसेस है, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में क्लियर होने वाली है। दोस्तों यहाँ पर जो इसकी रिकॉर्ड डेट थी वो है ट्वेंटी नाइन फेब की, यानी जो भी इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने 28 फेब से पहले, 28 फेब को या उससे पहले यहाँ पर शेयर्स को बाय कर लिया है, तो वो यहाँ पर bajaj auto buyback के अंदर एलिजिबल होंगे। तो यहाँ पर ट्वेंटी नाइन्थ फेब को ये चेक किया जाएगा कि कितने शेयर्स जो हैं वो आपके डीमेट अकाउंट्स में पड़े हुए हैं, तो वो सारे शेयर्स, वो सारे शेयर्स और सारे डीमेट अकाउंट्स वो एलिजिबल होंगे यहाँ पर bajaj auto buyback में पार्टिसिपेट करने के लिए। लेकिन अगर आप 29 फेब को खरीदते हैं या उसके बाद में 1 मार्च को खरीदते हैं तो वो आप यहाँ पर एलिजिबल नहीं होंगे bajaj auto buyback के लिए। क्लियर? तो यहाँ पर अब आपने सपोज करो कि 29 फेब से पहले यानी 28 फरवरी तक आपने शेयर्स को खरीद लिया है और आपके डीमेट अकाउंट में पड़े हुए हैं, तो अब आप उनको buyback के लिए कैसे बेच सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि कुछ लोग ये भी सवाल पूछ रहे हैं कि क्या ट्वेंटी नाइन्थ फेब के बाद में हम अपने शेयर्स को बेच सकते हैं? हाँ, बेच सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप उन जो शेयर्स को आप बेच दोगे वो यहाँ पर आप उनको buyback के लिए नहीं बेच सकते। फॉर एग्जांपल आपके पास में 10 शेयर है, 10 शेयर में से आपने 6 शेयर को यहाँ पर मार्केट के अंदर बेच दिया है। जब आपने यहाँ पर 4 में से 6 को शेयर को बेच दिया है तो आप यहाँ पर buyback के लिए आपके पास बचे 4 शेयर, तो 4 शेयर्स को आप यहाँ पर buyback के लिए बेच सकते हो। 4 में से भी हो सकता है 4 को बेच दो या 1 को बेच दो, 2 को बेच दो, 3 को बेच दो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पर आउट ऑफ जितने भी आपके पास में शेयर्स हैं उनमें से आप जितने चाहिए उतने शेयर्स को आप सेकेंडरी मार्केट में आप बेच सकते हो और उसके बाद में आप यहाँ पर जो बचते हैं उन शेयर्स को भी आप यहाँ पर buyback के लिए बेच सकते हो, पूरे के पूरे शेयर्स को भी बेच सकते हो। आप अगर बाई, अगर आप buyback में पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते हो तो वो भी आपके ऊपर है। तो सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड है कि आप यहाँ पर क्या क्या करना चाहते हो, तो वो सब कुछ फ्लेक्सिबिलिटी आपके ऊपर है। यानी कि आपके पास में शेयर है, आप उसको buyback में बेचना चाहो तो बेच सकते हो, और अगर आप उसको नहीं बेचना चाहते हो तो नहीं बेच, कोई ज़रूरी नहीं है। और अगर आप उसको मार्केट में आधे शेयर्स को बेचना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ पे बेच सकते हो। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा कि आप ट्वेंटी नाइन फेब के बाद में आप अपने शेयर्स को बेच सकते हो। अब देखिए क्या होता है कि अभी यहाँ पर जो शेयर्स को भेजने की जो डेट है वो यहाँ पर अभी डिक्लेयर नहीं हुई है। आपका जो इशू टाइप है वो टेंडर ऑफर के थ्रू है। तो यहाँ पर अभी यहाँ पर जो इसका जो टाइमिंग है, आप जो शेयर्स को रिकॉर्ड डेट से लेकर यहाँ की जो last date of existment of shares ये होती है, पूरे 30 दिन का टाइम होता है इसमें। तो 29 फरवरी इसकी रिकॉर्ड डेट है, तो लगभग यहाँ पर हम ये मानते हैं कि लगभग 10 दिन के अंदर आपका ऑफर ओपन हो जाएगा, यानी 10 दिन बाद में, एग्जैक्ट नहीं बता सकता, वो डेट आ जाएगी आपके सामने। 7 से 10 दिन के बीच में जो टाइम होता है उसके बीच में आपके पास में डेट आ जाएगी कि कौन सी डेट को आपको भेजना है। तो उसके बाद में आपके पास 7 दिन का टाइम होगा, तो यहाँ पर ऑफर क्लोज उनकी डेट यहाँ पर आ जाएगी। जैसे 10 तारीख है तो 10 के बाद में 17 तारीख की डेट हो सकती है या 18 तारीख की डेट हो सकती है। इतनी तारीख तक आपको यहाँ पर buyback के लिए भेजना है।
उसके बाद में यहाँ पे जो एक्सेप्टेंसी रेशो रहेगा वो आपके सामने आ जाएगा और जो सेटलमेंट ऑफ बिड्स है उसकी डेट यहाँ पर आ जाएगी। तो सारा प्रोसेस अभी एक महीने का है, लेकिन अभी यहाँ पर ट्वेंटी नाइन फरवरी तक आपके पास में यहाँ पर डीमेट में शेयर होना जरूरी है। मैं आपको एक एग्जाम्पल बताता हूँ यहाँ पर इसका टीसीएस का। तो आप देख सकते हैं टीसीएस के केस में, टीसीएस के केस में भी यही हुआ था कि 24 को यहाँ पर ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर को रिकॉर्ड डेट थी। उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पर कि एक दिसंबर को ऑफर ओपन हुआ था लगभग सात दिन बाद में। उसके बाद में यहाँ पर सात दिन तक इन्होंने यहाँ पर इनकी बिड खुली रही थी। उसके बाद में यहाँ पर फाइनलाइजेशन हुआ था फिर सात दिन बाद में, और यहाँ पर फिर वही सात दिन बाद में यहाँ पर पूरा प्रोसेस कंप्लीट हुआ था। तो इस पूरे प्रोसेस को कंप्लीट होने में आपका एक महीने का टाइम लगेगा। तो अभी ये जो डेट है यहाँ पर ऑफर ओपन की और ऑफर क्लोज की, ये डेट यहाँ पर डिक्लेयर नहीं हुई है। डिक्लेयर होते ही मैं आपको वीडियो बना के नोटिफाई कर दूंगा। अब यहाँ पे आप सबसे बड़ा सवाल आता है कि आप अपने शेयर्स को buyback के लिए कैसे बेच सकते हैं। तो, तो दोस्तों मैंने यहाँ पर टीसीएस का जब buyback ओपन हुआ था तब एक वीडियो बनाया था अपने चैनल के ऊपर, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसको भेजने का तरीका बिल्कुल सिंपल है, जैसे कि हम यहाँ पर आईपीओ जो पैसा लगाते हैं ठीक उसी तरीके से, उससे भी बहुत सिंपल है। जैसे मैंने यहाँ पर बताया था आपको कि यहाँ पर आप, मैंने पूरा आप वीडियो देख लेना, आपको पूरा स्टेप समझ में आ जाएगी। यहाँ पर आपको buyback का ऑप्शन दिखाई देगा। buyback के ऑप्शन के अंदर आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि टीसीएस, देखिए यहाँ पर टीसीएस का नाम है, तो यहाँ पर आपको bajaj auto का नाम दिखाई देगा। उसके बाद में जो मैंने प्रोसेस आपको टीसीएस के में बताई है वो सेम ही प्रोसेस आपको bajaj auto में करनी है। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर जो इसका इशू टाइप है वो है टेंडर ऑफर। टेंडर ऑफर के थ्रू यहाँ पर शेयर्स को यहाँ पर लिया जाएगा, जबकि यहाँ पर जो bajaj auto का है वो भी यहाँ पर टेंडर ऑफर के थ्रू है। तो दोनों में टेंडर ऑफर के थ्रू यहाँ पर शेयर्स को लिए जाएंगे। तो सेम प्रोसेस है, जैसे टीसीएस का प्रोसेस है वैसे ही आप यहाँ पर bajaj auto का प्रोसेस है। तो सात दिन का अभी अभी आप वेट करिए, सात आठ दिन का, सात दिन के बाद में हो सकता है यहाँ पर offer offer open date आ जाए, उसके बाद में क्लोज डेट आ जाएगी। सात दिन का आपके पास में टाइम रहेगा अप्लाई करने का। उसके बाद में सारी इन्फॉर्मेशन ऑन टाइम आपके पास में आती रहेगी। आप हमारे चैनल से जुड़ जाइए, सारी इन्फॉर्मेशन। अब यहाँ पे मैंने केवल आपको बताया था कि यहाँ पर zerodha के थ्रू कैसे करते हैं, मैं आपको बताऊंगा कि ग्रो के थ्रू कैसे करते हैं, एंजल वन के थ्रू कैसे करते हैं, यानी जिस भी डीमेट अकाउंट में आपने शेयर्स को लिया है उस डीमेट में आप buyback के लिए शेयर्स को कैसे बेच सकते हैं, पूरा प्रोसेस मैं आपको स्टेप बाय स्टेप करके बताने वाला हूं। आप चैनल से जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके रख लीजिए। तो ये इन्फॉर्मेशन थी bajaj auto buyback को, को लिए। कोई भी इन्फॉर्मेशन हो, कोई भी क्वेश्चन हो आपके, आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.